जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल prediction raja में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे वीवो प्रो कबड्डी में जो आज पहला मुकाबला खेला जाएगा UP Yoddha versus Jaipur Pink Panthers के बीच में। इसको लेके हम यहाँ पे शॉर्ट एनालिसिस में बात करेंगे अपनी Fantasy टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो हम देखेंगे वो महज एक अपना डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा। आप इसी वीडियो के चले जाइएगा कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक। उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को वहां पे ज्वाइन कर लेना है। अब दोस्तों बात करूं विनिंग परसेंटेज को लेकर, तो पिछले मैच में यूपी योद्धा के जो स्टार रेडर थे सुरेंद्र गिल, वो नहीं खेले थे। अगर वो आज फिर से नहीं खेलते हैं तो फिर यहाँ पे जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम फेवरेट होंगी। आइए देखते हैं फिलहाल दोनों टीम पॉइंट्स टेबल में कहाँ पे विराजमान है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जयपुर की टीम नंबर तीन पे है, चौदह में से नौ जीते हैं, पाँच हारे हैं। यूपी की टीम नंबर चार पे है, चौदह में से सात जीते हैं, पाँच हारे हैं और इनका दो रहा है टाई। इस वजह से इनके पास है पैंतालीस पॉइंट और जयपुर के पास है अड़तालीस पॉइंट। अगर हम बात करेंगे दोनों टीम के लास्ट मैच को लेके, तो यूपी योद्धा अपना लास्ट मुकाबला खेल के आ रहा है किसके साथ दोस्तों? वो खेल के आ रहा है दबंग दिल्ली केसी के साथ, जहां पे प्रदीप नरवाल अनएक्सपेक्टेड खेल गए थे। टोटल इन्होंने किए थे 25 रेड, जहां पे 22 पॉइंट्स मिला था इनको, 20 टच पॉइंट, दो बोनस पॉइंट। गुरदीप सिंह को लेकर बात कर ले, टोटल इन्होंने आठ टैकल अटेम्प्ट किया, चार सक्सेसफुल, चार अनसक्सेसफुल। फिर दुर्गेश कुमार आपको दिखेंगे जिन्होंने टोटल एक रेड किया था, वो एम्प्टी रेड था, टैकल एक किया लेकिन वहां पे कामयाबी हाथ नहीं लगी। आशु सिंह टोटल तीन टैकल अटेम्प्ट किए, एक सक्सेसफुल, दो अनसक्सेसफुल। फिर रोहित तोमर टोटल रेड किए थे आठ, जहां पे सात टोटल पॉइंट्स मिला था, छह टच पॉइंट, एक बोनस पॉइंट और टैकल में एक दफा अटेम्प्ट लगाए लेकिन कुछ कामयाबी हाथ नहीं लगी। फिर आपको दिखेंगे नितेश कुमार, टोटल इन्होंने पांच टैकल अटेम्प्ट किया, दो सक्सेसफुल, तीन अनसक्सेसफुल। फिर सुमित दिखेंगे, टोटल इन्होंने चार टैकल अटेम्प्ट किया, दो सक्सेसफुल, दो अनसक्सेसफुल। बाकी सब्स्टिट्यूट में आपको दिखेंगे महिपाल, फिर अनिल कुमार, शुभम, जमेश, जेम्स कामटी, नितिन पवार, नितिन तनवर और यहाँ पे आपको नितिन तोमर और अबूजार मिघानी दिख जाएंगे। बात करूँ जयपुर के लेके, तो जयपुर अपना लास्ट मुकाबला खेल के आ रहा है यू मुंबा के साथ, जहां पे मजबूत यू मुंबा को उन्होंने आराम से फैंटी दे दी थी। अर्जुन देसवाल टोटल रेड किए थे इक्कीस, दस सक्सेसफुल, पाँच अनसक्सेसफुल, छः एम्प्टी, टोटल पॉइंट तेरह लाए थे, बारह टच पॉइंट, एक बोनस पॉइंट। इनके बाद आपको देखेंगे यहाँ पे सुनील कुमार, टोटल इन्होंने तीन टैकल, चार टैकल अटेम्प्ट किया, तीन सक्सेसफुल, एक अनसक्सेसफुल। फिर आपको दिखेंगे अभिषेक, दो टैकल अटेम्प्ट किए, एक सक्सेसफुल, एक अनसक्सेसफुल। फिर राहुल चौधरी टोटल रेड किए थे बारह, जहां पे एक टोटल पॉइंट्स मिला था टच पॉइंट। बाकी इनका जो था कल का दिन अच्छा नहीं था, मीन्स लास्ट वाले मैच में दिन अच्छा नहीं था। रिजा मीर वगैरह टोटल इन्होंने तीन टैकल अटेम्प्ट किया, एक सक्सेसफुल, दो अनसक्सेसफुल। साहुल कुमार टोटल इन्होंने चार टैकल अटेम्प्ट किए, चार के चार सक्सेसफुल। अंकुश ने टोटल पांच टैकल अटेम्प्ट किए, तीन सक्सेसफुल और दो अनसक्सेसफुल। बात करूं सब्स्टिट्यूट में तो वहां पर आपको दिखेंगे दीपक सिंह, वी अजीत, फिर आपको दिखेंगे यहाँ पे लकी शर्मा, राहुल, आशीष, देवांग और भवानी राजपूत।
अब दोस्तों आइए मैच पे जानते हैं कौन सा रेडर कौन सा डिफेंडर आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट इस मैच में रहने वाले हैं। तो हम सबसे पहले बात कर लेंगे यूपी के रेडर को लेके। तो इनके तरफ से अगर सुरेंद्र गिल फिर से नहीं खेलते हैं तो आपको दिखेंगे प्रदीप नरवाल और रोहित तोमर लेफ्ट रेडिंग करते हुए, जो कि मेन रेडर का काम करेंगे और लगभग टीम का 82 85 टू 90 परसेंट रेडिंग रेडिंग जो है वो लेफ्ट से होगा। फिर यहाँ पे आपको दुर्गेश कुमार ना के बराबर रेडिंग करते दिखेंगे और करेंगे भी तो दो चार पाँच रेड बहुत हो गया। तो प्रदीप के सामने कौन होंगे यहाँ पे? साहुल होंगे राइट कॉर्नर पे, फिर यहाँ पे होंगे रिजा मीर वगैरह जो कि आपको लेफ्ट कॉर्नर पे दिखेंगे और यहाँ पे अंकुश जूनियर जो कि आपको लेफ्ट कॉर्नर खेलते दिखेंगे। तो इस मैच में जयपुर का जो तीन डिफेंडर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, रिजा, फिर यहाँ पे साहुल और यहाँ से आपको दिख जाएंगे अंकुश जूनियर। इसके अलावा सुनील कुमार जो आके आपको दिखेंगे राइट कवर खेलते हुए, उनका मुझे उतना इंपॉर्टेंट रोल यहाँ दिख नहीं रहा है। लेकिन सुनील के लिए प्लस पॉइंट क्या बन जाता है कि अगर मान लो साहुल का दिन अच्छा ना हो तो इनको रिप्लेस करके सुनील कुमार खुद यहाँ पे खेलने लगते हैं। बात करूं यहाँ पे यूपी के जयपुर के रेडर को लेकर, तो जयपुर की तरफ से मेन रेडर का काम करने वाले हैं कौन? अर्जुन देसवाल। और इनके तरफ से एज ए सुपर सब्स्टिट्यूट जो आएंगे भवानी राजपूत, वो भी आपको राइट रेडर ही दिखेंगे। तो यूपी का जो मजबूत पक्ष है वो दोस्तों लेफ्ट वाली सेक्शन है, जहां पे आप ये कह सकते हो कि इनका जो लेफ्ट कॉर्नर आपको दिखेंगे सुमित सांगवान और आपको राइट कवर पे दिख जाएंगे आंसू। ये एक मजबूत पक्ष है यूपी का और यहाँ पे नितेश कुमार भी इनका अच्छा खासा डिफेंडर माना जाता है। अब अगर बात कर लेंगे सामने वाली टीम में लेफ्ट रेडर को लेकर, तो एक ही है, वो मुझे लगता नहीं है खेलेंगे, अजीत कुमार जो कि सब्स्टिट्यूट में रहते हैं, उनका सामना होगा यहाँ पे किसके साथ? पहले होगा आपको दिख जाएंगे यहाँ पे यूपी के नितेश, फिर यहाँ पे आपको दिख जाएंगे यूपी की तरफ से गुरदीप, जिसका जिसका इस मैच में यूज बहुत कम होने वाला है। दो डिफेंडर जो इस मैच में कम खेलेगा, मीन्स दोस्तों गेम में कम आपको दिखेगा, वो है सुनील कुमार और गुरदीप, ध्यान रखिएगा इन दोनों के ऊपर। अब आइए हम बात करते हैं अपनी फैंटेसी टीम को लेके। तो मैंने रेडिंग से लिया अर्जुन देसवाल को, फिर मैंने लिया प्रदीप नरवाल को। अब यहाँ पे सुरेंद्र गिल खेलेंगे तो हमारी टीम में जरूर होंगे। ऑलराउंडर से मैंने लिया रिजा मीर वगैरह को, जिससे मुझे उम्मीद है कि आपके लिए अच्छे खासे काम कर सकता है। डिफेंडर में बात करूँ तो मैंने अपनी टीम में जगह दी है सुमित को, फिर अंकुश को और साहुल कुमार को। अब देखिए दोस्त, मेरे पास चौदह क्रेडिट है, मुझे एक प्लेयर लेने होंगे। मैं यहाँ पे नितेश या फिर रोहित तोमर, इन दोनों में से किसी एक के साथ जा सकता हूँ, या फिर दोस्तों मैं यहाँ पे राहुल चौधरी के साथ जा सकता हूँ। तो फिलहाल के लिए मैंने राहुल चौधरी को अपनी टीम में जगह दिया हुआ है। बात करूँ फाइनल टीम प्रीव्यू को लेकर, तो सुमित को मैंने लिए, साहुल को लिए, अंकुश जूनियर को लिए, रिजा मीर वगैरह, प्रदीप नरवाल, राहुल चौधरी, अर्जुन देसवाल। बात करूं कैप्टन वीसी को लेके, तो हमारे कैप्टन होंगे यहाँ से अर्जुन देसवाल, वीसी होंगे प्रदीप नरवाल। या फिर दोस्तों अगर मैं कुछ टफ कॉल लूँ तो मैं यहाँ से वीसी साहुल कुमार को भी दे के जा सकता हूँ। फिलहाल के लिए हमारे कैप्टन यहाँ पे अर्जुन और वीसी प्रदीप नरवाल रहने वाले हैं। अगर फाइनल टीम में कोई बदलाव होता है तो उसका अपडेट मैं आप लोग को टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। उम्मीद करता हूँ छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।